नमस्कार, आप देख रहे हैं एमपी न्यूज और मैं हूँ आपके साथ साक्षी जैन। एमपी न्यूज के इस खास सेगमेंट न्यूज रूम में आप सभी का स्वागत है, जिसमें आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों की। चलिए शुरुआत करते हैं। मध्य प्रदेश में मानसून इस वक्त सक्रिय है और पूरे प्रदेश में झमाझम बारिश का दौर बना हुआ है। गुरुवार को राजधानी भोपाल समेत कई जिलों में तेज बारिश का दौर जारी रहा। बता दें, बंगाल की खाड़ी में एक कम दबाव का क्षेत्र बन गया है। मानसून द्रोणिका भी मध्य प्रदेश से होकर ही गुजर रही है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक कम दबाव के क्षेत्र के और तीव्र होने के बाद इसके आगे बढ़ने की भी संभावनाएं हैं। इसकी वजह से अभी दो दिन बाद पूरे प्रदेश में झमाझम बारिश का दौर जो है वो एक बार फिर शुरू हो जाएगा और झमाझम बारिश मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगी। बढ़ते हैं आगे और बता दें कि मध्य प्रदेश सरकार इन्वेस्टर्स समिट की अब तैयारी में जुट गई है। एमपी के जबलपुर के बाद gwalior में निवेशकों के साथ अब चर्चा होने वाली है। जानकारी के अनुसार gwalior में सितंबर में एक बैठक आयोजित हो सकती है। अक्टूबर में रीवा में उद्योगपतियों के साथ एक बैठक होगी। वहीं अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री ने निर्देश दिए थे। इन्वेस्टमेंट करने वाले उद्योगपतियों को सुविधा देने की भी अधिकारी जो है वो पूरी कोशिश करेंगे। वहीं सरकार का दावा है कि जबलपुर में होने वाले इन्वेस्टर्स समिट में मध्य प्रदेश में 3,500 निवेशक हजार करोड़ से अधिक के प्रोजेक्ट जो हैं वो मध्य प्रदेश में लगाएँगे। बढ़ते आगे और बता दें कि इंदौर शहर में अब भिक्षा देना दंडनीय अपराध की श्रेणी में माना जाएगा। इसे लेकर अब कलेक्टर आशीष सिंह ने एक प्रतिबंधात्मक आदेश भी जारी कर दिया है, जो तत्काल प्रभाव से लागू भी हो गया है। बता दें कि भिक्षुक को भिक्षा देना है, उनसे कोई भी सामान खरीदने वालों के विरुद्ध भी अब दंडनीय कार्रवाई इंदौर में की जाएगी। वहीं कलेक्टर का यह आदेश तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया गया है। बता दें, भिक्षावृत्ति पर रोकथाम के लिए इंदौर जिले में पिछले चार महीने से एक विशेष मुहिम जो है वो देखने को मिल रही है। महिला बाल विकास, पुलिस और जिला प्रशासन की संयुक्त टीम जो है वो शहर के प्रमुख चौराहों और धार्मिक स्थल पर लगातार कार्रवाई करते हुए भिक्षुकों की धरपकड़ भी कर रही है। वहीं इस मुहिम में खास तौर पर बाल भिक्षावृत्ति की रोकथाम पर फोकस किया जा रहा है। इस मुहिम में एक कदम और बढ़, आगे बढ़ाते हुए अब इंदौर कलेक्टर आशीष सिंह ने अब भिक्षा देने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई करने के निर्णय लिए हैं। बढ़ते आगे और बता दें कि मध्य प्रदेश में आगामी उपचुनावों के लिए बीजेपी और कांग्रेस ने अब अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी है। इसी क्रम में बीजेपी ने अब अपने प्रभारियों की सूची भी जारी कर दी है। छिंदवाड़ा जिले की अमरवाड़ा सीट पर उपचुनाव संपन्न होने के बाद अब भारतीय जनता पार्टी ने सीहोर जिले के बुदनी और विजयपुर विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव की तैयारी जो है वो अब शुरू कर दी है। बीजेपी ने दोनों ही सीटों के लिए प्रभारी और सह प्रभारी की नियुक्तियां कर दी हैं। बीजेपी प्रदेश महामंत्री व कार्यालय प्रभारी भगवान दास सबनानी के अनुसार भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष व सांसद वीडी शर्मा द्वारा विधानसभा एक सौ छप्पन बुदनी एवं दो विजयपुर विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव के लिए प्रभारियों के नामों की घोषणा जो है वो अब की गई है। बता दें कि सीहोर जिले की बुदनी विधानसभा के लिए प्रदेश के राजस्व मंत्री करण सिंह वर्मा को प्रभारी बनाया गया है, जबकि सह प्रभारी पूर्व मंत्री रामपाल सिंह को बनाया गया है। इसी तरह विजयपुर विधानसभा के लिए मंत्री एंदल सिंह कंसाना को प्रभारी बनाया गया है, जबकि सह प्रभारी नरेंद्र बिरथरे को बनाया गया है। बता दें कि अब उपचुनाव को लेकर कांग्रेस और बीजेपी ने तैयारी जो है शुरू कर दी है, दोनों ही अपनी अपनी तैयारी में जुट गए हैं। बढ़ते हैं आगे और बता दें कि मध्य प्रदेश के थाने में सुंदरकांड पाठ की अनुमति देने के मामले में अब पुलिस प्रशासन ने बड़ी कार्रवाई की है। भोपाल पुलिस कमिश्नर हरिनारायण चारी ने अनुमति देने वाले थाना प्रभारी को अब नोटिस, कारण बताओ नोटिस भी जारी कर दिया है। सुंदरकांड पाठ की अनुमति किस आधार पर दी गई, इसकी अब जांच होगी। वहीं मामले को लेकर पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह और पीसीसी चीफ JituPatwari ने पुलिस कमिश्नर हरिनारायण चारी से मुलाकात भी की है। यह थी आज की दिन भर की मध्य प्रदेश की महत्वपूर्ण अपडेट्स। और भी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए MP NEWS के साथ। नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP NEWS TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।